मुरादबाद के काशीराम नगर इसी द्वारका धीश मंदिर में श्रीमद भागवत कथा का समापन समारो कारिक्रम आयोजित किया गया इस सफसर पर आयोजिन समीती द्वारा एक विशाल बंडारे का आयोजिन भिकराया गया जिसमें भारी संक्या में पहुंचे श्रधालो ने धर्म लाप कमाया मुरादबाद के काशीराम नगर इसी द्वारका धीश मंदर में श्रीमद भागवत कथा सपता का समापन समारो कार क्रम आयोजित किया गया साथ दन तक चली श्रीमद भागवत कथा में कथा वाचक पंडित वियोम त्रपाची ने सभी को संदेश दिया कि सत्ते के साथ आगे बढ़ें विशाल बंडारे का आयोजिन भी कराया गया जिसमें भारी संक्या में पहुंचे श्रधालो ने धर्म लाप कमाया आयोजिन समीति द्वारा बताया गया कि श्रीमद भागवत कथा सप्ता में सभी का भरपूर योगदान रहा झाल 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 कर दो कर दो आज का तो पहले से का विष्राम हुआ और आज हवन हुआ सुवे फिर उसके बादा भंडारा चल रहा है और भंडारे में जो समिति के लोग हैं और टरस्ट के लोग हैं सबने मिल के विवस्था की है इसके बाद भी बहुत से भख्त लोगों ने भी अपनी तरब से उसमें सहयोग करा है और सब मिलके इसका भंडारे का आयोजन हो रहा है और काफी भक्त लोग आ रहा है और समाज के लोग, महले के लोग सब जो है इसमें भंडारे का पलशाद ले रहा है और जितने भी समिति के लोग थे और ट्रस्ट के लोग थे, वो सब सेवा में लगे हुए हैं, किसी को परिशानी ना हो, और सबसे अच्छी बात है, सारे भक्त लोग कल घोचना कर दी थी, कि सब लोग मास लगा गया हैं, सैने ट्राइजर का प्रियोग करें, और यहां पे भी समिती ने सैने ट्राइजर की वि भंडार, परसात का जो भंडारा चल रहा है, वो उसी हिसाब से चल रहा है, कोई परिशानी नहीं है, आपकी पता हो गई है, और नेस्टाइज बेर होगी का पता होगी है, हाँ, समिती ने अखिल भारत बरसी है, यादव महासवान है, और जो सिरी कृस्न चैरे ट्रस्ट है यहां का, उसमें यह निल्ना करा है, कि हम इस साल भक्तों ने बहुत सहयोग दिया, पबलिक में बहुत सहयोग दिया, सुनने भी बहुत आए, धर्मलाब लिया, तो यह निल्ना करा है, कि हम भविश्य में भी इस प्रकार के आईविन करें, जिससे पबलिक के लिए फायदा हो और सभी के लिए धर्म लाब मिलें नई नई चीजें मिलें और आज भंडारे में भी हमने सबसे यही कहा है कि जो आपने कल साथ दिन में सीखा है जो हमारे बेयोम तिरपाधी जी ने सब लोगों के लिए कथा के माद्यम से अच्छी अच्छी बाते बताई हैं और कैसे रहना चाहिए एक दूसरी साथ कैसे बेवार करना चाहिए उसको वो सब लोग अपने जीवन में उतारें आचरना बेवार में लाएं तभी लाब में लागा होली के पर्वका हमारी समीचे ने निर्णने लिया है कि होली मिलन समहरों होगा और उसे धुन धाम से हम लोग सब मनाएं